Hello guys, you are most welcome on A to Z motivational. आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे आने वाले 10 महीने में इन राशियों पर रहेगी शनिदेव की तिरछी नज़र। तो जानिए सब कुछ इस वीडियो में। शनि न्याय देवता माने जाते हैं जो कुंभ राशि में विराजे हुए हैं। 2023 में शनि ने कुंभ में प्रवेश किया था, जो आने वाले महीनों में भी इसी राशि में संचरण करने वाले हैं। मार्च से लेकर दिसंबर तक शनि कुंभ राशि में ही गोचर करने वाले हैं। शनि की अपनी मूल त्रिकोण राशि में विराजमान रहने से कुछ राशियों के लिए समय अच्छा रहेगा, तो कुछ को शनि की चाल तकलीफ भी दे सकती है। शनि फिलहाल अस्त व्यस्त अवस्था में है, जो जल्दी उदित होने वाले हैं। आइए जानते हैं सब कुछ इस वीडियो में। आने वाले इन 10 महीनों में किन राशियों पर शनि की टेढ़ी नज़र रहेगी और शनि के बुरे प्रभाव को कम करने के कुछ उपाय के बारे में। शनि की टेढ़ी नज़र किस प्रकार किन राशियों पर रहेगी। शनिदेव के कुंभ राशि में विराजमान रहने से कुंभ राशि, मकर राशि और मीन राशि पर शनि की साढ़े साती का प्रभाव रहेगा। वहीं शनि की ढैया वृश्चिक राशि, कर्क राशि पर रहेगी। ऐसे में आने वाले 10 महीने इन 5 राशियों को शनि की चाल परेशान कर सकती है। लाइफ में प्रॉब्लम आ सकती है। शनि की चाल से कैरियर, आर्थिक और लव लाइफ में उतार चढ़ाव का सामना करना पड़ेगा। वहीं कुछ उपायों की मदद से शनिदेव के बुरे प्रभाव को कम भी किया जा सकता है। शनि साढ़े साती और ढैया के उपाय। शनि की साढ़े साती और ढैया के प्रभाव को कम करने के लिए शनिवार को काले तिल का दान करें। हर शनिवार को हनुमान जी की उपासना करें। शिव जी की पूजा करने से भी शनि का प्रकोप कम सताता है। ओम सम शनिचराय नमः मंत्र का 108 बार जप करने से शनिदेव का आशीर्वाद प्राप्त होता है। शनिवार के दिन काले उड़द की दाल, सरसों का तेल और काले रंग के वस्त्र का दान करना बेहद शुभ माना जाता है। वहीं शनिवार के दिन पीपल के पेड़ और शमी के पेड़ की भी पूजा करनी चाहिए। इन सभी उपायों को शनिवार के दिन करने से आप प्रकोप से बच सकते हैं और आपका जीवन खुशमय बन सकता है। I hope जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then okay, bye bye.